नमस्कार दोस्तों आपका सुवागत है ड्रीम मीनिंग रूजी 1.0 में आज हम डिटेल में कवर करेंगे A.R.I. vs. H.S. ड्रीम 11 टीम, ड्रीम 11 टीम अप टूडे मैच A.S.S. T10 लेंड्स करोना का जो फर्स्ट क्वाइलिफायर मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे कौन सा बेस्ट मैन, कौन सा लाउंडर और कौन सा बोलर आपके लिए इपोर्टन पिक बनेगी तो संपूर्ण एनलाइसिस मिलेगा आपको इस वीडियो में और सबसे इपोर्टन बाद जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी जो फानल अपडेट रहेगी वो मिलेगी आपको टेलिग्राम चैनल पे और टेलिग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो जल्दी से जाके गई टेलिग्राम चैनल को जूइन कलेना अब आते हैं गाईज एनलाइसिस सेक्षन में तो दोस्तो इस मैच का वेन्यू रहेगा लैंड्स करोना क्रिकेट कलब स्वीडन में यह मुकाबला खेला जाएगा अगर दोस्तो बात की जाए पिछ रिपोर्ट की तो ओरोल यहां का विकेट है वो एक बैलेस विकेट अक्सेप्ट किया गए में साथ साथ देखोए तो एक्स्ता सपोर्ट है यहां पर पेसर गेंदवा जो को भी काफी अच्छा मिलता है विस वेन्यू के फर्स्ट इनिंग के ओरी स्कूर की बात की जाए तो 90 और 100 के राउंड आप अपना ओरी स्कूर है वो अक्सेप्ट करके चल सकती हो इसी के अंडर आपको उवरी स्कूर है वो बनता हुआ नजर आ जाएगा वहीं इस सीजन तो लास्ट के चार मुकाबले यहां पर खेले गए हैं उनके बारे में बात कीज़े तो लास्ट वाले मुकाबले में ARI की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए यहां पर उन्हीं तरन ना है और UCC की टीम में वो केवल 22 रन पे ही आल आउट हो गई थी और यह मुकाबला 47 रनों से लोस कर दिया था सेकिन लास्ट मुकाबले में देखो हुए तो UCC की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए यहां पर उन्हीं तरन ना है और ARI की टीम ने वेलक से काफी आसानी से चेज कर लिया और यह मुकाबला वो साथ विकेटों से वोन कर लिया था थर लास्ट मुकाबले में देखो हुए तो M.A.M. की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए यहां पर 130 रना है और L.O.M. की टीम वेलक से चेज नहीं कर पाई और यह मुकाबला वो 45 रनों से लोस कर दिया था बाकी स्वेन्यू की जो भी फ्रैस्पित रिपोर्ट होगी वो मिल जाएगे आपको उमारे इसी टेलिग्राम चैनल पे और इस टेलिग्राम चैनल के दू लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगे तो जल्दी से जाए के गाईज टेलिग्राम चैनल को जूविन कर लेना अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी ARI की पॉसिबल प्लेंग 11 उससे पहले गाईज अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक कर देना उसका नोडिपकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी ARI की पॉसिबल प्लेंग 11 तो इस टीम ने इस सीजन आठ मुकाबले के लिए हैं चैं मुकाबले वोन करके लिए वही दो मुकाबले हैं वो लोस करके लिए हैं लास्ट मैच में देखो हुए तो इस टीम की तरफ से आरियन सनवारी ओपन कराने के लिए एक केवल 12 रणना है टी टैन में देखो हुए तो केवल 13 मुकाबलों में 31 रणना है तो फो मिन की इतनी अच्छी काशी टी टैन में नहीं रहती है उस कंडिशन में एक रिस्की पिक रहेगी अगर ओपन कराने के लिए आते हैं और साथ साथ ए आर आई का टेम अगर फर्स्ट निंग में बैटिंग करता है तो उस कंडिशन में आप चाओ तो आरियन सनवारी को जील वगरा में CVC भी ट्राई करके चल सकते हो वहीं बात किजए एन सुल्तान की तो लास्ट मैच में इन खिलाया नहीं गया था लेकिन ये आपके लिए एक इपोर्टन पिक रहेगी और इस मैच में आपको जरूर से खेलते हुए नजर आता हैंगी टी टैन में देखोगे तो सत्रा मुकावलों में 418 नहीं पांच ओवर की बोलिंग डाली है अलांकि सपलता नहीं मिली है लेकिन इस सीजन देखोगे तो तीन ओवर की बोलिंग डाली है और चार विकेट निकाल के दिए और फोम भी काफी लाजवाब चलिए तो एक से एक CV की चोईस रहेगी अगर खेलते हैं तो जुरूर सी अपनी टीम में आप कवर करके चल लेना गाईज वहीं बात की दे अत्ता रहमान की तो लास्ट मैट में देखो तो नमबर तीन पर बैटिंग करने के लिए पांस रमना है दोवर की कंपलीट बोलिंग डाली च्यार विके रहेगी तो जिल वगरा में आप जुरूर से सी वी सी ट्राइ करके चल सकते हूँ बसीर हमान की बात की जाये तो लास्ट मैट में देखो ये तो 14 रहना है सेकेंड और थर लास्ट में बैटिंग और बोलिंग दोनों का मोका नहीं मिला तो एक रियस्की सी पिक रहेगी वही की टीट एन में काफी लाजवाब रहते हैं बैटिंग उसद भी काफी लाजवाब रहते हैं तो जीलोगरा में एक इपोर्टन्ट पिक रहेगी तो जुरूर सी अपनी टीम में कवर करके चला गाई वहीं बात कीज़े जमीन जज्जाई की तो लास्ट मैट में बैटिंग में सातर नगा है एक ओवर की बोलिंग डाली एक विकेट निकाल के दिया है सैकिन लास्ट मैट में बैटिंग में पांच रन नगा है दोवर की बोलिंग डाली दो विकेट निकाल के दिया है सैकिन लास्ट मैट में भी एक विकेट और थर्लास मैट में भी दो विकेट इपोर् रहेगी अगर अबूई क्यों आप चाहो तो जीयल वगरा में जुरूरशी अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो ओमार जादरन की बात की जै तो कभी ओपन कराने के लिए आ जाते हैं कभी वन डाउन बैटिंग कराने के लिए लास्ट मैच में देखो इतो नमबर साथ पर बै इपोर्टन पिकाप कर ले रहेगी साथ साथ देखो यह तो कभी भी आपको उपर बैटिंग कराती हुए नजर आ सकते हैं उस कंडिशन में आप जियल वगरा में शुरूर जुरूर से सी वी सी ट्राइ करके चल सकती हो गई वहीं बात की जाए वही दिला स्रीप की टो टी टै दा नीचे रहेगा एक रिस्की पिक रहेगी बाकि आप सीधा सीधा ड्रोप करने का रिस्क ले सकते हो आज रस्खान की बात कीज़े तो लास्ट के दो मॉर्चिज में देखो हुए तो ना तो इनसी बोलिंग डलवाई जा रही है ना बैटिंग का मौका मिल रहे तो उस कं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो जल्दी से जाके गई टेलिग्राम चैनल को जूइन करे ना तो वीडियो को एक लाइक कर दो गाई के ओल पसास लाइक का टार्गेटर का है और वहीं साथ साथ देखो जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी जो फान दो मुकाबले वोन करके रहेएं वही चैं मुकाबले है वो लोज करके आ रही है इस टीम की अपसे देखो है तो सुबास से टीया लास्ट मैच में ओपन कराने के लिए 28 रहेगी तो जुरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चला महीं बात किज़ें मधन प्रभू की तो लास्ट मेर में बैटिंग में 31 सरमनास है दोवर की बोलिंग डाली हालां कि सफलता नहीं मीली सेकर्ड यस मेट headlights में देखोगी तो फिर से बैटिंग में 44 सरमना और एक पॉइंट दोवर की बोलिंग ड़ली सफलता नहीं मिली सरर नहीं दो एपनी पर तो जुरूर शी में नमर 3 पर बैटिंग करने के लिए एक और की बोलिंग डाली सपलता नहीं मिली सेकंड लास मैच में ठाल लास मैच में एक रण फॉर्म इतनी अच्छी खासी नहीं चलिए उस कंडिशन में एक रिस्की सी पिक रहेगी बाकि आपके लिए एक सेफ पिक भी रहने वाली है तो ज अच्छी खासी नहीं चलिए उस सीजन भी देखोई तो एक मैच में भी 10 प्लस अन नहीं नहीं करवा के दिये तो एक रिस्की पिक रहेगी तो सिधा-सिधा आप ड्रोप करने का रिस्क ले सकती हूँ दीना करना की बात की जाए तो लास्ट के दोनों मैच में देखोई तो इ एक रिस्की सीपी करेगी बाकि आप जीयलोगरा में जुरूर से ट्राइ करके चल सकते हूँ जीक कृष्णा मूर्ती के बात की जाए तो लास्ट मैच में ने भी बैटिंग और बोलिंग दोनों का मौका नहीं मिला सैकंड लास्ट मैच में एक और की बोलिंग डाली एक वि जाए लेकिन ऊससे पहले एक मैच में तीन विकेट निकाले उससे पहले वाले दो मैचों में एक-एक विकेट निकाले एक कुल मिला के औरले सिप्पी करेंगे चाल तो अपने टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हूँ बाकि Л000 की तरब देखा जाए तो मुझे लगता नहीं इस टीम की तरब से अन्य कोई भी चैंजी रोगता है तो उस प्लेयर का रिकोर्ड में आपको मारे टेलिग्राम चैनल पर प्रवाइड करवा देंगे और टेलिग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो ज लाजवाब चलिए तो आप चाहो तो जील वगरा में CBC भी ट्राइ करके चल सकती हो क्यों साधत भी आपके लिए इपोर्टन एंट्रंप काड़ पिक रहेगी तो दोनों प्लेयरों को आप जरूर सी अपनी टीम में कवर करके चलां प्रमोज सेकर की बात की जाए तो ये इ रोप करके चल सकते हो बैटिंग ओर्डर में बात की जाए तो एन सुल्तान आपके लिए इपोर्टन पिक रहेगी अगर इस मैच में खेलते तो सीधा सीधा अपनी टीम में आप कवर करके जील वगरा में CBC भी ट्राइ करके चल सकते हो समोलिग में आपके लिए वीसी के ए आरियन सनिवार इनने लास्ट मैच में ओपन करवाई लेकिन केवल 12.99 फोम इतनी अच्छी कासी नहीं चली है उस कंडिशन में आप सिधा सिधा ड्रोप करने का रिस्क ले सकते हो डबलू सेफारी की बात का जाए शरीफ की तो इपोर्टन पिक आपके ले रहेगी तो जु कोनों टीमों में CVC ट्राइ करके चल सकते हो जादरन की बात की जाए तो एक और इसी पिक आपके ले रहेगी चाहो तो अपनी टीम में आप जुरूर से कवर करके चल सकते हो अब नेस पांडे आपके लिए जील में ट्रंप काड़ पिक रहने वाली है इस मैच में तो जील कोंबिनेसन में आप अब नेस पांडे को CVC ट्राइ करके चल सकते हो वही नीचे की सभी पिक आपके लिए रिस्की रहने वाली है तो सिधा-सिधा आप ड्रोप करने का रिस्क ले सकते हो चीन सेटी हो गया आपके लिए इपोर्टन पिक रहेगी तो जुरूर सी अपनी टी सेटी में कावर का कितला वही रोहित हो गया स्थीन सेटी हो गया अपर मोंबध खान हो गया इन तीनों को अप जाओ तो जियल होगे आपके लेक औरी सी पिक रहेगी तो जुरूर सी आपनी टीम में आप कावर करके चल सकते हो अगर ग olmaz में तो nya में ट्रंप Cup कर लिए बन सक सकती हूँ Captain वाइस Captain की बात की जै उससे पहले गाईज अगर आपने अभी तक यमारे टेलीग्राम चैनल को जूइन करना टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्टिशन में मिल जाएंगे जो हमारी फाइनल टीम रहेगी जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आपको यहीं पर मिलेगी तो इपोर्टन रहेगा गाई तो जल्दी से जाके टेलिग्राम चैनल को जूइन करना कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो एम परभू रामन को अपनी टीम में कैप्टन ट्राइ करके चलाँ वाइस कैप्टन है वो जमीन जजाई को ट्राइ करके चलाँ जील में आपके लिए बता देता हूँ अब अभी नेस पांडे आपके लिए ट्रम्प काड़ पिक रहेगी भी मोहमद को भी आप जील वगरा में जाएगी और टेलिग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगे तो जल्दी से जाके गाई टेलिग्राम चैनल को जूइन कर लेना अगर आपको स्टेट एनलाइसिज अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, सेर्श, सब्क्राइब जरूर से कर देना गाईज मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जै हिंद, जै भारत